कौन सुकाज कठिन जग माही, जो नहीं होए तात तुम पाही। ये चौपाई ramcharitmanas की है, जब सीता जी की खोज के लिए वानर सेना समंदर किनारे खड़ी थी। जटायु ने सीता जी का परफेक्ट पता दिया था। चुनौती समुद्र लांघने की और सात समंदर पार श्रीलंका जाने की थी। तब वानर सेना के सेनापति जामवंत जी हनुमान जी को उनका बल याद दिलाते हैं। हनुमान जी न सिर्फ लंका पार कर जाते हैं, सीता जी का पता लगाते हैं, बल्कि लंका भी जलाकर आते हैं। नमस्कार, हमारे डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं मुक्ता सिंह। ramcharitmanas ऐसी चौपाइयों, दोहों और सोरठों से भरा पड़ा है, जिसमें जीवन की कठिन से कठिन चुनौती से निपटने के मंत्र बताए गए हैं। कोई इन्हें चमत्कार कहता है तो कोई इन्हें तर्क की कसौटी पर तौलने लगता है, लेकिन ये विशुद्ध आस्था का विषय है, भक्ति की शक्ति का मामला है। तो आज हम बात करेंगे ramcharitmanas की इन्हीं चमत्कारी चौपाइयों और चमत्कारी दोहों की। हमारे साथ जुड़ रहे हैं पंडित प्रमोद मिश्रा जी और साथ ही हैं चेन्नई से रिलीजियस रिसर्चर सुरभि महर्षि जी, जिन्होंने इन चौपाइयों की शक्तियां महसूस की हैं। तो आइए शुरू करते हैं अपना एक खास शो मानस मंथन। और हम आपको सबसे खास बात बता दें कि पंडित प्रमोद मिश्रा जी अयोध्या से आते हैं, अयोध्या में इनका घर है, तो ये भी एक बड़ी खास बात है। पंडित जी आपका बहुत बहुत स्वागत है। सुरभि जी आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। पंडित जी, आजकल अयोध्या तो चर्चा का विषय बना हुआ है, देश और दुनिया में हर जगह उत्सव का समय चल रहा है। क्या, कैसे, क्या माहौल है इस वक्त वहां पर?
आ, बिल्कुल मुक्ता जी, जैसे आपका नाम है वो गुण भी आपके अंदर बिल्कुल वैसे ही है। जैसा शास्त्र कहते हैं कि मुक्ति या मुक्ता जो शब्द है वो यानी हर चीज़ों से मुक्त होना और ईश्वर के प्रति समर्पित होना, ये इस नाम का अर्थ होता है। तो मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है आपका नाम भी। दूसरी बात, बात करते हैं अयोध्या की, तो अयोध्या सप्तपुरियों में से प्रथम पुरी है और हम लोग ये देखते हैं बराबर कि लगभग लगभग 500 वर्षों की तपस्या आज सफल हो रही है। जो हमारे पूर्वजों ने जो त्याग किया, बलिदान किया, उसका फल हम लोगों को जो मिल रहा है। दूसरी बड़ी बात यह है कि जैसे गंगा जी का धरती पर अवतरण हुआ था, तो ऐसे अवतरण नहीं हो गया था, वो तीन पीढ़ियों की तपस्या थी। महाराज भगीरथ, महाराज सगर, इनकी तपस्या करते करते जाके तो भगीरथ ने गंगा जी को अवतरित किया तपस्या के बल पर। आज ठीक जो पूर्वजों ने, संतों महापुरुषों ने, महात्माओं ने अपनी तपस्या की, उस तपस्या का फल हम सबको मिल रहा है। जो हम लोग आज बड़े भाग्यशाली हैं और एक गौरव का विषय है, भाग्य का विषय है कि हम लोग आज भगवान राम को वहाँ पर विराजित होते देख पाएंगे। और अयोध्या के हलचल, अयोध्या ऐसी पुरी है, हमने बताया कि सप्तपुरियों में से प्रथम पुरी है। दूसरी बड़ी बात यह है कि विश्व में जो भी सनातनी है, जो भी सनातन धर्म को मानने वाले हैं, सनातन को जानने वाले हैं, सनातन को समझने वाले लोग हैं, यहाँ तक कि सनातन को हृदय में धारण करने वाले हुए, धर्म एक धारण करने का विषय होता है। तो सनातन को समझने, मानने, जानने वाले जो लोग हैं आज इतने प्रसन्न हो रहे हैं, जहाँ भी हैं। मेरे बहुत से संपर्कित लोग हैं जो कि विदेशों में हैं, बाहर रहते हैं, वहाँ से भी फ़ोन करते हैं, बातचीत होती है, तो मुझे अच्छा लगता है कि हाँ, सनातन एक ऐसा दिव्य इतिहास है, ऐसा भूगोल है, ऐसा शास्त्र है, ऐसा धर्म है जो कि सभी धर्मों को ऊर्जा देने वाला है। जितने भी धर्म है यहाँ पर विश्व में, इस संसार में, उन सबकी जड़ यानी वृक्ष जब बड़ा होता है तो शाखाएं, पत्तियां, फूल, फल सब कुछ होते हैं, लेकिन जड़ सिर्फ एक ही होती है। इसलिए सनातन वो जड़ है और वो सनातन का विस्तार विश्व में देखने को मिलता है। आज अयोध्या की जय जयकार, राम की जय जयकार, धर्म की जय जयकार पूरे विश्व में होती है और पूरे विश्व से लोग अयोध्या के दर्शन के लिए आने के लिए लालाई होते हैं। मुझे लगता है कि जब भगवान राम की स्थापना होगी, प्रतिष्ठा होगी, उसके बाद देखना जो भी जय जयकार अयोध्या की होगी और अयोध्या का विकास जो कि अभी तक रुका हुआ था, फिलहाल बहुत सारे कारण उसके हैं, लेकिन रुका हुआ था, वह विकास अब निरंतर खुल जाएगा और लोग अब अयोध्या से बहुत जल्दी ही और नाता अपना जोड़ना शुरू कर देंगे। हृदयगत नाता लोगों का जुड़ा हुआ था, तो अब बहुत जल्दी ही लोग बाहर से भी भारत आकर के और सिर्फ और सिर्फ मतलब भारत तो तीर्थों का देश है, भारत तो देवताओं की भूमि है, गंगा जी भारत में ही है, कृष्ण का अवतार भारत में ही हुआ है, राम का अवतार भारत में हुआ है, बुद्ध कल्कि का अवतार भारत में हुआ है। चौबीस अवतारों का जो वर्णन आता है इतिहास में, पुराणों में, वेदों में, वो सारे अवतार जो है भारत में ही हैं। उनमें से प्रथम पूरी अयोध्या है। संबत, जब कोई पंडित जी, कोई ब्राह्मण पूजा कराते हैं, पूजा कराते समय संबत का नाम जरूर लेते हैं, विक्रम संवत, जो इस समय चल रहा है 2080। विक्रम संवत की स्थापना शायद कोई जानता हो, अगर हम मुक्ता जी आपसे पूछें कि विक्रम संवत के बारे में कुछ जानते हो आप, कि स्थापना कहाँ हुई थी, विक्रम संवत की स्थापना कहाँ हुई थी, कुछ जानकारी आपको हो इस बारे में?
पंडित जी अब हमसे मत पूछिए।
विक्रम संवत की स्थापना वास्तविक बात है कि बहुत कम लोग जानते हैं। सनातन को लगभग लगभग प्रयास किया लोगों ने दबाने के लिए, इसलिए ज्ञान थोड़ा कम ही है लोगों को। विक्रम संवत की स्थापना महाराजा विक्रमादित्य ने आज के 2080 वर्ष पहले अयोध्या के गुप्तार घाट पे हुई थी। आज भी महाराज विक्रमादित्य की मूर्ति अयोध्या में लगी हुई है। तो अयोध्या वो दिव्य भूमि है। और एक चीज और बताएं आपको, अभी आपका प्रश्न किया है अयोध्या के बारे में, तो अयोध्या जब भी रामनवमी आती है, चैत्र रामनवमी, भगवान राम का जन्मोत्सव मनाया जाता है, उस समय तीर्थों के राजा प्रयाग, जिनको हम प्रयागराज कहते हैं, यानी तीर्थों के राजा हैं, तो प्रयागराज आकर के अयोध्या में स्वयं स्नान करते हैं। ये कथा ऐसी कुछ है कि विक्रमादित्य भगवान एक बार वहां पर ठहरे हुए थे, उनकी सेना रुकी हुई थी और 2080 वर्ष पहले अयोध्या का लगभग लगभग चीजें अस्त व्यस्त हो गई थी, जैसे आज हो रहा था, तीर्थों का अस्त व्यस्त होना लगभग चल ही रहा था। तो अयोध्या भी उस समय इस उस स्थिति में थी। क्या हुआ था, विक्रमादित्य वहां आए तो सुबह सुबह का समय था, अष्टमी की रात्रि, नवमी की सुबह सुबह थी। तो देखा कि जो गोंडा डिस्ट्रिक्ट है उधर से उस साइड से एक घोड़े पर बैठा हुआ काले रंग का घोड़ा, काले रंग का पुरुष उस सरयू में प्रवेश कर रहा है। प्रवेश करता ये भी विक्रमादित्य ने देखा, ब्रह्ममुहूर्त था, अपने सब जगह हुए थे। और अयोध्या की साइड से जो सरयू का घाट है अयोध्या की तरफ, जहां इस समय आप देखते हैं बराबर हर साल दीपक प्रज्वलित किए जाते हैं, दीपक जलाए जाते हैं, उस साइड से क्या देखते हैं कि वहां पर वह पुरुष भी निकला और घोड़ा भी निकला। लेकिन होता क्या चमत्कार है कि घोड़ा के का रंग भी श्वेत है और वह पुरुष भी जो कि कालीमा लगी हुई थी, लेकिन अब वो जो निकल रहा है तो श्वेत है। विक्रमादित्य ने देखा तो सावधान किया, सावधान कौन हो तुम, अपना परिचय दो। उसने परिचय दिया अपना कि महाराज आप तो इस समय संसार के राजा हैं, चक्रवर्ती नरेश हैं, मैं तीर्थराज प्रयाग हूं और यहां पर आज अपने शरीर के मल को मैं महाराज साफ करने आया हूं, धोने आया हूं। क्यों? क्योंकि पूरे वर्ष तक सभी लोग जाते हैं प्रयाग में, संगम पर स्नान करते हैं, अपने जीवन के दोष, अपराध, पाप आदि वहां पर छोड़ के आते हैं। महाराज मैं उन पापों से काला हो जाता हूं। आज मैं अपने उन दोषों को समाप्त करने के लिए राम जी की नगरी यानी अयोध्या यहां आता हूं, शरीर स्नान करता हूं, अपने समस्त पापों को महाराज मैं धो देता हूं। तो बताया विक्रमादित्य को प्रयागराज ने कि यह राम जन्मभूमि है, भगवान राम ने यहां अवतार लिया था और जब जब त्रेता युग आता है भगवान राम वहां अवतार लेते हैं, अपने परिकरों के साथ, अपने परिवार के साथ, अपने गणों के साथ अवतार लेते हैं। तो पुनः विक्रमादित्य ने अयोध्या का पुनर्निर्माण करवाया और उसी समय जो कार्य आज की सरकार कर रही है बिल्कुल यही कार्य उसकी उस समय की सरकार यानी विक्रमादित्य ने किया था और उनकी स्थापना, विक्रम संवत की स्थापना गुप्तार घाट पर अयोध्या में उनकी स्थापना हुई है। ये अयोध्या का एक विशेष जो भी छोटा मोटा वाणी से रहा।
पंडित जी बिल्कुल, हम लोग अयोध्या के बारे में अगले एपिसोड में बात करेंगे। आपने बड़े ही अच्छे से समझाया। आज हम लोग, जैसा हमने कहा है कि पूरा देश राम उत्सव मना रहा है, हम लोग भी वही कर रहे हैं। तो आज हम ramcharitmanas पर बात कर रहे हैं, ramcharitmanas की उन चौपाइयों और उन चमत्कारी दोहों की बात कर रहे हैं जिससे बहुत सारे लोगों के जीवन में बहुत से चमत्कार हुए हैं। जैसे हमने बताया सुरभि महर्षि जो हमारे साथ एक जुड़ रही हैं, जुड़ चुकी हैं, वो भी इसका लाभ ले चुकी हैं। उन्होंने ऐसी बहुत सारी चौपाइयाँ पढ़ी हैं जिससे उनके जीवन में बहुत से चमत्कार हुए हैं। तो आज हम लोग उसके बारे में बात करेंगे। सुरभि जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप आप भी अपने कुछ अनुभव बताइए, कैसे ये शुरुआत हुई, कैसे आपको ये पता चला कि ये चमत्कारी जो चौपाइयां हैं उसका क्या असर हो रहा है आपकी ज़िंदगी में?
असल में जब से हम लोग छोटे थे तभी से आकाशवाणी पे सुबह ramcharitmanas की चौपाइयाँ आया करती थी, तो हमारे दिन की शुरुआत हमेशा वो चौपाई सुनते हुए ही होती थी। तो इसलिए आस्था तो वहीं से शुरू हो गई थी, बचपन से ही हमें इसमें आस्था तो थी। बट एक बार की बात है जब मैं आ, मेरे एक इसमें चौपाई आती है, खोई वस्तु पाने के लिए, गई बहोर गरीब नेवाजू, सरल सबल साहिब रघुराजू। तो एक बार मेरा एक कुछ गोल्ड का आर्टिकल खो गया था, जो जिससे मेरे कुछ इमोशंस भी जुड़े हुए थे।
वो उनके कारण मैं उस, उसके बहुत परेशान थी कि वो नहीं मिल रहे। 3 मंथ्स तक मैंने उनको कंटिन्यूअसली ढूंढा, बट वो नहीं मिल रहा था। तब मेरे फादर किसी से मिले, उन्होंने भी बोला कि आप बोलिए अपनी बेटी को कि वो ये चौपाई का पाठ करे और अगर, अगर भगवान ने चाहा तो जरूर इससे मिल जाएगा। 3 महीने तक मैंने सब जगह ढूंढा था, बट वो मुझे नहीं मिला कहीं भी। चौपाई का एक दिन मैं बैठ के पाठ कर रही थी, करते करते मेरे हस्बैंड ऊपर आए कि आपकी ये कार में मिल गई, जबकि कार सिर्फ 2 दिन पहले ही सर्विस होके आई थी। तो ये पॉसिबल नहीं था कि कार में वो चीज़ मिले, बट चौपाई का मैं पाठ कर रही थी और वो आर्टिकल मुझे कार में मिल गया। तो ये एक चमत्कार से कम नहीं था, बिकॉज कार पूरी साफ हुई थी अच्छे से, सब कुछ हुआ था, उसके बावजूद कार में वो चीज़ मिली। और जैसा कि कहा जाता है, हम मानस की बात कर रहे हैं, तो मानस में ही एक और चौपाई है कि जेहि के जेहि पर सत्य सनेहु, सो तेहि मिलहि न कछु संदेहु। तो अगर हम सच्चे भाव से और सच्ची जरूरत को भगवान के आगे रखते हैं इन चौपाइयों के साथ, तो वो हमें जरूर मिलती है, ये मेरा भरोसा है।
तो पंडित जी, पूरी तरह से ये आस्था का विषय है, जैसे मैंने पहले भी कहा भक्ति की शक्ति का ये मामला है।
जी।
क्या कहेंगे आप इनकी बात पर?
आ, एक बात है कि सुरभि जी हैं, तो मैं कहना चाहता हूं कि एक श्लोक कहते हैं कि यादृशी भावना तस्य सिद्धिर्भवति तादृशी। यानी सनातन के जो शास्त्र हैं, ramcharitmanas या और भी जो शास्त्र हैं, ramcharitmanas के बारे में विशेष कहूँगा, मैं कहना चाहूँगा कि यादृशी भावना तस्य, हमारी भावना जैसी होती है, हमारे विचार जैसे होते हैं, हमारा मन जैसा होता है, ईश्वर के प्रति, मंत्रों के प्रति, शास्त्रों के प्रति, गुरुजनों के प्रति, यादृशी भावना तस्य सिद्धिर्भवति तादृशी, हमारे साथ वैसा ही होने लगता है। कैसी कनेक्टिविटी होती है? कहते हैं जब ईश्वर ने ब्रह्मांड को रचना की, ब्रह्मांड को बनाया, तो बिल्कुल हमारे इस ब्रेन को, हमारे माइंड को जैसे बनाया है, वैसे ब्रह्मांड की भी रचना की है ईश्वर ने। तो जो प्रश्न यहाँ से उठने लगते हैं, बिल्कुल ठीक उत्तर कुछ देर बाद या कुछ समय बाद हमें मिलने लगता है। तो हमारी भावना जैसी होती है, हमें साधना, सिद्धि और उसका उत्तर वैसे ही मिलने लगता है। जी।
इसीलिए कहते हैं जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखी तिन तैसी।
देखिए तैसी।
पंडित जी, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनके बहुत सारे सवाल हैं जो हम आपसे पूछेंगे, क्योंकि वो भी कुछ ऐसे ही चमत्कार की उम्मीद अपने जीवन में कर रहे हैं। तो किसी ने पूछा है कि जैसे सभी के जीवन में आजकल शत्रु बहुत ज़्यादा हैं, तो शत्रुता के नाश के लिए कौन सी ऐसी चौपाई है जिसका पाठ करें तो उससे उन्हें फ़ायदा मिलेगा?
जी बिल्कुल। सबसे पहले हम क्योंकि ramcharitmanas के चौपाइयों के बारे में बात कर रहे हैं और ramcharitmanas के दोहे के बारे में बात करेंगे, उनसे कुछ उत्तर लेना चाहेंगे, कुछ लाभ लेना चाहेंगे। तो ramcharitmanas की शुरुआत में बाबा तुलसी ने सबसे पहले जिनकी वंदना की है, पहले हम वंदना कर लेते हैं उन देवताओं को।
राम जो सुमिरत सिधि होई, गणनायक करिवर बदन राम करौ अनुग्रह सोई, बुद्धि राशि शुभ गुण सदन रामा मूक होई बाचाल, पंगु चढ़ई गिरिवर गहन रामा जासु कृपा सो दयाल, जासु कृपा सो दयाल, द्रबौ सकल कलिमल हरन रामा नील सरोरुह श्याम, तरुण अरुण बारिज नयन रामा करो सुमम उर धाम, सदा क्षीर सागर शयन रामा कुंद इंदु समदेह, उमा रमन करुणा अयन रामा जाहि दीन पर नेह, करो कृपा मर्दन मयन रामा बंदो गुरु पद कंज, कृपा सिंधु नर रूप हरि रामा महामोह तम पुंज, जासु बचन रवि कर निकर। तो प्रश्न आपका है कि शत्रु को कैसे हम मित्र बनाएं या शत्रुता कैसे उसकी दूर हो, उसकी बुद्धि मित्रवत कैसे हो। तो श्री Ramcharitmanas में बात बाबा तुलसी ने बड़ा सुंदर ये चौपाई दी है। चौपाई मतलब चार जगह जहां पर रुकावट हो, चार जगह हल्का रुकना पड़े, उसे चौपाई कहते हैं, चार बारी में। तो गरल सुधारी पुकरही मिताई, गोपद सिंधु अनल शीतलाई। ये चौपाई जो है, इसका अनुष्ठान करने से, इसका पाठ करने से हम शत्रु को मित्र बना सकते हैं।
पंडित जी ये भी बताइएगा कि इसको किस संदर्भ में कहा गया था और इसका क्या अर्थ है।
जी हाँ, इसका अर्थ जो Ramcharitmanas के हर एक चौपाइयों का एक अर्थ होता है और कहीं ना कहीं प्रसंगवश चौपाइयां दी गई हैं। तो यहाँ पर गरल कहते हैं जहर को, यानी विष को, और वो वो जहर जिसे कालकूट नाम दिया गया है, जिससे कोई बचता ही ना हो, और सुधा मतलब अमृत। तो गरल सिधा सुधा रिपु, यानी ये शत्रुता आपस में है, रिप मतलब शत्रु होता है, शत्रुता आपस में ही है। तो गरल सुधा रिप करहि मिताई, मिताई मतलब होता है कि मित्रवत व्यवहार। तो राम की कृपा कुछ ऐसी होती, जब उनकी कृपा हो जाए या उनके शरण में हम चले जाते हैं या उनका ध्यान बंधन करते हैं, तो सीधी सी बात है कि जो जहर और अमृत यानी विष और अमृत दोनों की मित्रता भी होने लगती है। करहि मिताई गोपद सिंधु अनल शीतलाई। सिंधु मतलब सागर, सागर भी गऊ के खुर के बराबर हो जाता है। गाय का जो पैर होता है, छोटा सा गड्ढा बनेगा, तो सिंधु भी बिल्कुल गाय के पैर के बराबर हो जाएगा। गोपद सिंधु अनल शीतलाई, अनल मतलब अग्नि, अग्नि भी शीतल हो जाती है। ये कब संभव होता है? जब हम राम की कृपा प्राप्त करने लगते हैं, राम की शरण में जाने लगते हैं, उनको अपने हृदय में हनुमान जी की तरह बसाने लगते हैं, तो यह बिल्कुल संभव हो जाता है, यह बिल्कुल सरल हो जाता है।
पंडित जी, आजकल एक सबसे बड़ी समस्या है कि हम इतनी मेहनत करते हैं लेकिन हमको उस हिसाब से हमारी आ, मतलब हमारी मनोकामना पूर्ण नहीं होती है। हम मेहनत करते रहते हैं, कई लोगों के साथ ऐसा होता है, लेकिन वो फल हमें नहीं मिलता है। तो क्या मनोकामना पूर्ति के लिए भी कोई ऐसा दोहा चौपाई है जो अगर हम करें तो हमें उसका लाभ मिल सके?
Ramcharitmanas के अंदर सबसे अच्छा और सबसे सरल और लगभग लगभग हम कभी रामायण पाठ करते हैं या कराते हैं तो कॉमन हम लोग संपुट रखते हैं। संपुट में सबसे अच्छा, सबसे सरल, सबसे भाषित जो चौपाई है वह है मंगल भवन या मंगल हारी, द्रबहु सुदशरथ अजीर बिहारी। मंगल भवन या मंगल हारी, द्रबहु सुदशरथ अजीर बिहारी, द्रबहु सुदशरथ अजीर बिहारी। इस चौपाई के माध्यम से हम अपने जीवन की समस्त समस्त मतलब की कामनाएं तो अनंत हैं और हमारा जो मन है यह कभी शांत हो ही नहीं सकता जब तक जीवन है। यहाँ तक जीवन के बाद भी चलता रहता है, अपना काम करता रहता है। तो कामनाएं अनंत होती हैं, उन अनंत कामनाओं को इस चौपाई के माध्यम से इसका अनुष्ठान, इसका पाठ, इसका जप करके आप अपनी कामनाओं को पूर्ण कर सकते हैं।
सुरभि जी, क्या आपका कोई सवाल है पंडित जी से या आप कोई अपना अनुभव शेयर करना चाहेंगी इन चौपाइयों के को लेकर?
जी हाँ, मैंने हमेशा ये देखा है और जैसा कि अ, है वहाँ पे पढ़ा भी है कि इन चौपाइयों का आपको अनुष्ठान करना चाहिए। इन चौ चौपाइयों से 108 बार आहुति देके, हवन करके और फिर इनका पाठ करने पर इसकी आपकी मनोकामना सिद्ध होती है। परंतु कई बार ऐसा होता है कि आप आपके पास इतना टाइम भी नहीं होता है या आप इतना परेशान होते हैं कि उस समय हवन करने का आपके पास साधन भी नहीं होते। तो मेरा जो एक अनुभव है उससे मैं ये बताती हूँ कि अ, मेरे पास नहीं था कोई मेरे फ़ादर बहुत ज़्यादा बीमार थे। मेरे पास कोई भी साधन नहीं था क्योंकि मैं हॉस्पिटल में थी, वहाँ पे मैं नहीं कर सकती थी कोई अनुष्ठान या कुछ भी। तो एक सिंपल मैंने मन में चौपाई का पाठ करना शुरू किया और सिर्फ़ मन में, बोल के भी नहीं किया, मुँह से बोलने की ज़रूरत नहीं थी, केवल मन ही मन मेरे चौपाई चल रही थी लगातार। भव भेषज रघुनाथ जसु सुनहि जन नर अरु नारी, तिनकर सकल मनोरथ सिद्ध करहि त्रिसरारी। ये चौपाई मेरे मन में चल रही थी सिर्फ़ और भगवान खुद तो नहीं आते हैं कभी भी, किसी ना किसी की सहायता आपको वो ज़रूर भेज देते हैं या आपको रास्ता दिखा देते हैं कि आप उस पे चल के अपनी इच्छा को पूरा कर सकें। तो उसी समय मेरे पास एक फ़ोन कॉल आया और फ़ोन कॉल में मुझे डैडी के मेरे फ़ादर को ठीक करने के लिए रास्ता मिल गया कि उनके लिए ये उपाय कीजिए और ये करने से आपके फ़ादर और उससे चमत्कार हुआ। चमत्कारिक प्रभाव से मेरे फ़ादर को जो डॉक्टर ने बिल्कुल जवाब दे दिया था, वो ठीक हुए और उसके बाद वो काफ़ी टाइम तक रहे भी दुनिया में। तो इस ये ऐसा करने से तो ज़रूरी नहीं है कि आप हर बार उसके लिए अनुष्ठान करेंगे या हवन करेंगे। अगर आप सच्चे मन से, सच्चे भाव से भगवान के लिए कोई भी चौपाई मन में करते हैं, तो उसका भी उतना ही फल मिलता है। अगर आपके पास साधन नहीं है, तो भी सिर्फ़ मन से आप सच्चे मन से, सच्चे हृदय से चौपाई का पाठ कर लीजिए, इतना ही बहुत है।
ये इन्होंने बहुत अच्छी बात कही पंडित जी कि भगवान खुद नहीं आते, लेकिन कोई ना कोई माध्यम या कोई ना कोई ऐसा रास्ता बना देते हैं जिससे कि आपको मदद मिल सके या आपको आ, कोई रास्ता दिख सके।
बना देते हैं।
दूसरी बात ये भी है कि कोई भी पूजा पाठ करने के लिए, मैं चाहूँगी ये आप हमारे दर्शकों को भी बताइए कि पूजा पाठ करने के लिए कोई ऐसा विधि विधान नहीं है। आप अगर सच्चे दिल से भगवान को याद करते हैं तो वो भी अपने आप में उस एक पूर्ण होता है।
आ, बिल्कुल, लेकिन एक बात और है मुक्ता जी, जैसे कि हमने ये बात की मन के बारे में, कलयुग में सबसे कठिन जो है वो यही है कि मन लगता नहीं है जल्दी, क्योंकि ramcharitmanas में एक प्रसंग आता है कि जब भगवान राम बाली का वध करते हैं और सुग्रीव की मित्रता है, तो सुग्रीव का सगा भाई बाली है, बड़ा भाई है, बाली का वध होता है तो भगवान राम छुप करके बाण मारते हैं बाली को, फिर सुग्रीव सब ज़्यादा नज़दीक जाते हैं बाली के, बाली के हृदय में लगा हुआ बाण हनुमान जी निकालते हैं और उस समय भगवान कहते हैं बाली से कि बाली तुम्हें पश्चाताप हो गया है कि तुमने क्या अपराध किया था। अपराध था कि अनुज बधु भगनी सुत नारी रेसठ कन्या समेचारी, इन्हें को दृष्टि बिलोके जोई ताही बधे कछु पाप न हुई। ये कहा था भगवान ने, क्योंकि बाली का प्रश्न था कि महाराज मैं बैरी, मैं बैरी सुग्रीव प्यारा, कारण कवन नाथ मोहि मारा। महाराज आपने मुझे क्यों मारा? अरे मेरा सगा भाई आपका मित्र है, मैं आपका शत्रु शत्रु हो गया, क्यों महाराज, ऐसा क्यों? ऐसा प्रश्न किया था बाली ने। तो भगवान कहते हैं कि तूने जो अपराध किया है, अपराध यही है कि अनुज बधु भगनी सुत नारी, अनुज यानी छोटे भाई की पत्नी, बहन, कन्या और अपनी कन्या, तो ये सुन, ये सुन रे सठ कन्या समिचारी, ये सब कन्या के समान होते हैं, इन्हें कुदृष्टि बिल्कुल जाई, इनको जो कुदृष्टि से देखता है ताही बधे कछु पाप न हुई, इन्हें मारने से कोई पाप नहीं होता, वध करने से कोई पाप नहीं होता, ऐसा भगवान राम बाली से कहते हैं। बाद में पश्चाताप होता है बाली को, तो भगवान ने कहा कि बाली तुम चाहो तो मैं अमरता का वरदान दे देता हूं। तो बाली कहता महाराज क्या करना अमरता लेकर के, अब क्या अमर होके क्या करूंगा मैं? क्यों? क्योंकि जिस जीवन को लेकर के अंतमति सुगति, जिस जीवन को लेकर के ऋषि मुनि भी चाहते हैं कि मैं जीवन में आया हूं और पूरा जीवन जीने के बाद में अंत में राम का नाम निकले, तो महाराज वो कहाँ निकलता किसी का? पूरा जीवन तपस्या करते हैं। इसका रामायण में है, चौपाई है कि बार बार मुनि जतन कराही, अंत राम कहीं आवत नाही। राम तो अंत में आते नहीं है, पूरा जीवन तपस्या होती है, यानी जीवन का अभ्यास ढंग से नहीं होता। अ, कहने का मतलब यह है कि हमारा जो मन होता है, मन हमारा स्थिर जल्दी नहीं हो पाता है, इसलिए आवश्यक है कि हम जो ईश्वर के लिए काम करें, मेरा सभी दर्शकों से निवेदन रहेगा कि ईश्वर के लिए जो काम करें उसके लिए एक घंटा, आधा घंटा, दस मिनट, दो मिनट, जो भी आपसे अधिक से अधिक हो सकता है उस समय अलग से निकालें, क्योंकि जीवन ये चौबीस घंटे जो हमारे होते हैं, ज्योतिष के अनुसार साठ घड़ी पल होते हैं, इनमें से कुछ समय हमारा ऐसा होना चाहिए, धर्म के लिए होना चाहिए। चार पुरुषार्थ जीवन में है मुक्ता जी, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष।
चार हैं। चारों में से पहला होता है धर्म, दूसरा है अर्थ। तो अर्थ के लिए निकले हम, लेकिन पहला काम हम धर्म के लिए करें। हमें ramcharitmanas को पढ़ना है, एक दोहा पढ़ना है, पांच दोहा पढ़ना है, मास पारायण करना है, नवाह पारायण करना है, या कोई ऐसा विधि विधान नियम है कि थोड़ा ही हमें एक पेज दो पेज जो भी पढ़ना है, तो उसके लिए समय हमें अलग से निकालना चाहिए। बाकायदा आसन शुद्धि, मन की शुद्धि बहुत जरूरी है, क्योंकि मन में एक समय पे एक ही बातें रह सकती हैं। मन जब मिक्स हो जाता है तो आदमी उन्मत्त हो जाता है। तो उन्मत्त नहीं होना, आ, उसको स्थिरता से बैठ करके और भगवान का ध्यान करते हुए मन को एकाग्र लगाए। उस समय नो मोबाइल, नो कोई बातें, कोई बातें नहीं करनी है और कोई ऐसी बातें नहीं होनी चाहिए जहां पर आपके धर्म में कोई बाधा आए। जी।
पंडित जी, बड़ी समस्या है, कई बार लोगों से बातचीत होती रहती है और सबकी यही एक परेशानी है कि ध्यान लगाने बैठते हैं और जैसे ही ध्यान लगाते हैं सारी दुनिया की बातें जो है आपके दिमाग में आ जाती हैं। उस पर कैसे कंट्रोल करें? ऐसा नहीं कि भगवान में ध्यान नहीं लग रहा है, लेकिन तो भी चारों तरफ की और बातें भी हमारे दिमाग में आने लगती हैं और हमारा ध्यान कहीं ना कहीं भटकने लगता है।
जी। बिल्कुल, इसके लिए उत्तर है मेरे पास, बड़ा सुंदर उत्तर है और समाधान शास्त्रों में दे रखा है। उत्तर यह है कि जैसे आ, हम जब बैठते हैं आसन पर, तो जिसके लिए ध्यान लगाने बैठते हैं वो ध्यान में नहीं आएगा, बाकी सब आ जाएंगे। दुकान, मकान, परिवार, रिश्तेदारी, कोई विवाद, सब कुछ आएगा, लेकिन वही नहीं आएंगे जिनके लिए हम बैठे हुए हैं। क्या करें उसके लिए? सबसे पहले आसन की दिशा देखनी चाहिए। आप जानते हैं साइंस क्या कहती है कि पृथ्वी का घुमाव पूरब की तरफ है, ईस्ट में है, इसीलिए सारे ग्रह का उदय पूरब से ही होता है, चाहे कोई ग्रह का उदय हो पूरब से ही होता है। सूर्य भगवान भी पूरब से उदय होते हैं, तो भगवान सूर्य नहीं चलते, वो जहां बैठे वहीं बैठे हैं। धरती हमारी चक्कर लगा रही होती है, चौबीस घंटे में घूम रही होती है। क्या करें हम? हमारी दिशा पूरब की तरफ होनी चाहिए, ये ध्यान दें। दूसरी बात है कि जो ये अर्थ है, पृथ्वी का आराम अंग्रेजी में अर्थ भी कहते हैं, अर्थ ये अर्थ लेती है हमारे हमारे शरीर की जो चुंबकीय शक्ति है, जो हमारे अंदर ऊर्जा बनती है, उसको खींच लेती है अपनी तरफ। इसलिए आसन बहुत जरूरी है। अब आसन कौन सा? ऊनी आसन होना चाहिए, जिससे कि अंदर पारदर्शिता ना हो, हमारे शरीर की ऊर्जा को वो न खींच पाए। ये दूसरी बात। और तीसरी बात यह है कि हम जब कोई जप करें तो प्राणायाम का विधान होता है। प्राणायाम सीखें, नहीं सीखते तो गूगल से, यूट्यूब से देख भी सकते हैं वहाँ से कि यहाँ कैसे सीखा जाए, क्या करें, क्योंकि ये समय फिर बड़ा बड़ा लंबा हो जाएगा। तो प्राणायाम जरूर करें। प्राणायाम से सांस को खींचना, बहुत आराम से उसको छोड़ना, उसको रोकना, ये तीन विधियाँ जो हैं, कुंभक, रेचक, पूरक, ये तीन प्राणायाम होते हैं। तो प्राणायाम को करके बैठा जाए, बिल्कुल आपका मन लगेगा। और ध्यान करें अपने या तो ललाट के ऊपर, या अपने नाक के ऊपर, या अपने हृदय के ऊपर। ये तीन ध्यान विशेष होते हैं। इन तीनों में से कोई एक को भी अपनाएंगे, आपका मन लगेगा, कहीं नहीं जाने वाला। मन आपका आपके अंदर अंदर भी रहेगा, कहीं कुछ नहीं होने वाला। आप ध्यान भी करेंगे और आपका मन बिल्कुल लगेगा भी। जी
चलिए, तो मतलब घबराने की बात नहीं है, अगर हम कोशिश करेंगे और इन चीज़ों का ख्याल रखेंगे जो आपने बताया है तो उससे ज़रूर हमारा ध्यान लगेगा। अभी आपने अर्थ की बात की पंडित जी, एक चौपाई है, विश्व भरण पोषण कर जोई ताकर नाम भरत अस होई। तो आ, क्या इसका रोजगार से कोई लेना देना है? मतलब क्या इसका अगर हम जाप करेंगे तो हमें रोजगार में, आप जानते ही हैं कि कभी अपने बच्चों के लिए, कभी खुद के लिए आदमी रोजगार के लिए परेशान रहता है, तो क्या इस चौपाई का पहले तो हम चाहेंगे आप इसका अर्थ बताइए और दूसरा क्या इसका जाप करने से रोजगार प्राप्ति होगी?
आ, बिल्कुल, इसका मैं स्वयं अनुभवी हूँ इस बात के लिए। जैसा अभी सुरभि जी कह रही थी, जीवन का अनुभव अपना शेयर कर रही थी, तो इसका मैं अनुभवी हूँ। मैं बेशक पांडित्य लाइन में था, मैंने आचार्य किया, आचार्य करने के बाद मैं इस लाइन में आया और पौरोहित कर्म को संभाला हमने। तो जीवन है, उतार चढ़ाव हर किसी के जीवन में आते हैं और आते रहते हैं। तो इसका हमारे गुरुदेव ने, हमने उनसे प्रश्न किया इस बारे में, महाराज मैं बहुत थोड़ा सा कुछ ऐसी व्यवस्था को लेकर परेशान हो रहा हूँ। तो उन्होंने कहा कि इस चौपाई का जप करो, जप करो। इसका हमने एक माला, जब हमारी संध्या बंदन हम करते थे प्रातः सायं दोनों टाइम, तो एक माला तुलसी की माला से को लेकर के इस चौपाई का हम जप करते थे 108 बार। समय लगता था, 15 से 20 मिनट का समय होता था, क्योंकि रामायण के अभ्यस्त थे, अभ्यास अच्छा था, फिर भी हमें इतना समय लगता ही था, क्योंकि जो मंत्र होते हैं, चौपाइयाँ हैं, वो कट नहीं होने चाहिए। जो मात्रा जैसी है उस मात्रा को वैसा ही पढ़ा जाए, जो अक्षर वैसे है उसको ऐसे ही पढ़ा जाए। तो ये एक समझ लीजिए कि वो चौपाई है किसकी, विश्व भरण पोषण कर जोई, ताकर नाम भरत अस होई। यानी जो विश्व का भरण पोषण करने वाला है उसका नाम भरत है। यह प्रसंग उस समय का है जब गुरु वशिष्ठ नामकरण कर रहे थे। भगवान राम का नामकरण किया, भरत जी का किया, लक्ष्मण जी का किया, शत्रुघ्न जी का किया। तो उस समय भरत के नामकरण के समय कहा कि जो विश्व का भरण पोषण करने वाला है उसका नाम भरत है। तो इसलिए अच्छा, भरत है कौन? राम है पूर्णावतार, ब्रह्म का अवतार, भरत है विष्णु का अवतार। आप समझते हैं कि सृष्टि में तीन देवता मुख्य हैं, ब्रह्मा, विष्णु और महेश। तो ब्रह्मा सृष्टि के रचनाकार हैं, बनाते हैं, शिव संहारकार हैं, तो पालन करता कौन है? विष्णु। भरत विष्णु का ही अवतार है। जो संसार का भरण पोषण करने वाला है उसी का नाम है भरत। भरत भरण करने वाला, पोषण करने वाला। तो विश्व भरण पोषण कर जोई, ताकर नाम भरत असोई। जी।
जी हाँ, इसीलिए भरत जी को गोस्वामी तुलसीदास जी रामायण लिखते वक्त सबसे पहले प्रणाम करते हैं और कहते हैं, वंदौ प्रथम भरत के चरना, जा सुनेम व्रत जाई न वरना। सुरभि जी, आपके साथ पंडित जी यहाँ पर मौजूद हैं, क्या आपके मन में भी कुछ सवाल हैं उनसे पूछने के लिए?
जी पंडित जी, मैं बस इतना ही पूछना चाहती हूँ, एक्चुअली सही में ये है कि अ, कई बार हमने देखा है, देखिए ये सब अवधी में लिखी हुई है ramcharitmanas. जब अवधी भाषा में लिखी हुई है, बहुत सी जगह ऐसा हमने देखा है कि लोग अपनी बोलचाल की भाषा में कुछ शब्दों का बदल बदल देते हैं कुछ शब्दों को। जी हाँ, जैसे हम लोग अभी हम कवन को हम कौन बोलते हैं, क्योंकि हम लोग बोलचाल की भाषा में कौन ही बोलते हैं, इसलिए हम कवन को कौन बोलते हैं, हम ये बोलचाल की भाषा में, लेकिन उसके बावजूद इस चौपाई का प्रभाव मैंने देखा है।
कई बार ऐसा होता है कि शुरुआत में ये चौपाई अच्छे से याद नहीं होती है, लेकिन हर जगह आप ऐसा भी नहीं है कि आप आपको भगवान की जब भी ज़रूरत है, किसी च आप किसी परेशानी में फँसे हैं, हर बार आपके पास अ, ramcharitmanas हो ये ज़रूरी नहीं है। तो कुछ कहीं पर कुछ अ, गलत शब्द भी अगर हम यूज़ करते हैं, तो उसमें मैंने यही देखा है कि जैसे संस्कृत के जो श्लोक हैं, सब है, उसमें एक भी शब्द आगे-पीछे होते ही उनका मतलब बदल जाता है और उसका कुछ नेगेटिव इफ़ेक्ट भी आता है।
जी।
लेकिन ramcharitmanas की सबसे अच्छी बात यही है कि ये इतनी सरल भाषा में लिखी हुई है कि इसकी चौपाई करते समय अगर हम किसी एक-आध शब्द को अपनी बोलचाल की भाषा के हिसाब से बदल भी देते हैं, तो भी उसका पूर्ण प्रभाव दिखाई देता है।
पंडित जी, अगर हम अपने जीवन काल में देखें तो ऐसा कभी नहीं हो सकता कि विघ्न ना आए। बहुत सारी बाधाएं हमारे जीवन में आती हैं, मुश्किलों का हमें सामना करना पड़ता है। तो क्या विघ्न शांति के लिए भी कोई ऐसी चौपाई है जो आप हमारे दर्शकों को बताना चाहेंगे?
जी मैम, विघ्न शांति के लिए अक्सर जीवन में विघ्न बाधाएं आती रहती हैं और जीवन है, जीवन विघ्नों की खान है, यानी एक के बाद एक कोई ना कोई विघ्न बाधाएं आती ही रहती हैं। यहाँ पर बाबा तुलसी ने ramcharitmanas में बड़े सुंदर सुंदर चौपाइयों का ऐसा समूह दिया है। उनमें से एक चौपाई आपको बड़ी सुंदर सुनाता हूँ जो ramcharitmanas में बाबा तुलसी कहते हैं कि सकल विघ्न व्यापहि नहीं तेहि, राम सुकृपा बिलोकहि जेहि। सकल विघ्न व्यापहि नहीं तेहि, राम सुकृपा बिलोकहि जेहि। यानी जब हम भगवान राम के चरित्रों को, जो कि भगवान शिव ने सबसे पहले, नाम है ramcharitmanas, राम के चरित्रों को अपने मन में उतारा, समय आने पर माता पार्वती को सुनाया। प्रथम वक्ता भगवान शिव और प्रथम श्रोता माता पार्वती, समय आने पर सुनाया। तो माता पार्वती से कहते हैं भगवान शिव कि अगर जीवन में कितने भी विघ्न बाधाएं आ रही हैं और बाधाएं समाप्त नहीं हो रही, एक के बाद आती ही जा रही हैं, वह व्यक्ति, वह भगवान का भक्त इन इस चौपाई को इसका पाठ भी करे, लेकिन कहते हैं कि राम सुकृपा बिलोकहि जेहि, जो व्यक्ति राम की कृपा को अपने हृदय में धारण करता है, उसका अवलोकन करता है, उस पर ध्यान देता है, तो निश्चित है कि जहां राम जी, जहां राम तहां काम नहीं, जहां काम तहां राम नहीं। यानी जहां राम जी होते हैं वहां पर ये जीवन की जो बाधाएं हैं, कामनाएं हैं, स्वतः ही भाग जाती हैं। और जहां फिर हम काम को बुला लेंगे तो राम जी सोचते हैं कि जब इसके अंदर पहले कोई बैठा हुआ है, क्या करूंगा जाकर के वहां पर। इसलिए राम की कृपा को जब हम धारण करते हैं अपने मन में, अपने हृदय में, अपनी बुद्धि में, तो जीवन की बाधाएं स्वतः ही हमसे दूर जाती रहती हैं। जी
पंडित जी, हर आदमी अपनी जिंदगी में चाहता है कि सुख शांति समृद्धि हो, कोई भी नहीं चाहता कि जीवन में कभी दरिद्रता आए। तो कौन सा पाठ ऐसा करे, ramcharitmanas में कौन सी ऐसी चौपाई है जो दरिद्रता को दूर भगाए और सुख शांति समृद्धि को जीवन में लाए?
जी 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 बिल्कुल। बड़ी सुंदर चौपाई ramcharitmanas की आपके प्रश्नों के अनुसार।
चौपाई कहती है, अतिथि पूज्य प्रियतम पुरारी के, कामद घन गारिद दवारी के, अतिथि पूज्य प्रियतम पुरारी के। यानी यहाँ पर इस चौपाई के माध्यम से यह कहा जाता है कि जब हम अतिथि के रूप में ईश्वर को मानते हैं, उस दिव्य रूप का अवलोकन करते हैं, उनको धारण करते हैं और नित्य नैमित्तिक रूप में जब हम उनको अपने आप को समर्पित कर देते हैं, जब हम कोई पूजा पाठ करते हैं तो एक शब्द है लास्ट में जो षोडशोपचार पूजा में दक्षिणा का शब्द है। दक्षिणा का शब्द ही यही है कि हम स्वयं को ईश्वर के समर्पित करें। महाराज संसार में या तो आप हमारे हैं, हम आपके हैं, दूसरा कोई कुछ भी नहीं है। जहां ये भाव आ जाता है तो वहां पर जब जीवन के जितने भी दोष हैं, जितनी भी कामनाएं हैं, कामनाओं को एक तरफ रखते हैं, ईश्वर को यहाँ बिठाते हैं और हम ईश्वर के बन जाते हैं, तो यह निश्चित हो जाता है कि जीवन हमारा सरल, सौम्य और सुकृति बन जाता है। तो उस समय हमारे जीवन से दरिद्रता दूर भागती है और जब ईश्वर आ गए, धन के साक्षात स्वामी और वैभव के स्वामी, जहाँ वो आ जाते हैं तो दरिद्रता कहाँ कहाँ निवास रह जाता है, दरिद्रता का स्थान कहाँ रह जाता है।
पंडित जी, अगर अब एक नॉर्मल अपनी ज़िंदगी की बात करें, अगर विवाह वगैरह में बाधा आ रही हो तो ramcharitmanas क्या उपाय बताता है?
जी बिल्कुल, यहाँ प्रसंग बस जहाँ भगवान राम का विवाह हुआ है उसी प्रसंग की चौपाई है, बड़ी सुंदर चौपाई है। जैसे कि अभी हम बात कर रहे थे बार बार चौपाई की, लेकिन ramcharitmanas में छंद, सोरठा, दोहा और चौपाई, इन चारों चीज़ों से बंधा हुआ है। कुछ जहाँ पर ध्यान भगवान का करते हैं तो वहाँ श्लोक भी हैं। तो यहाँ पर यह दोहा है कि जब वैवाहिक कोई दिक्कत होती है या बाधा होती है, रुकावट होती है, तो उस समय हम ramcharitmanas के किस दोहे का सहारा लें। या दोहा है कि तब जनक पाई वशिष्ठ आय सुब्याह साज समारी के, मांडवी श्रुत कीरत उर्मिला कुंवर लई हकारी के। यह प्रसंग उस समय का है जब भगवान राम धनुष भंग कर दिए हैं और भंग होने के बाद में जो है जो श्रुतकीर्ति, उर्मिला, मांडवी ये कन्याएं हैं, इनको वहाँ पर लाया जाता है और उनके लिए जो है निवेदन किया जाता है, भाई कन्याओं को विवाह के लिए लाया जाए। यह वह समय का प्रसंग है कि सब मंडप की तरफ आगे बढ़ती हैं। तो इस प्रसंग का ध्यान करने से और इस दोहे का पाठ करने से वैवाहिक समस्या, विवाह को लेकर के जो समस्याएं दिक्कत होती हैं वह स्वतः ही और जल्द ही दूर होती हैं।
सुरभि जी, जैसा कि आपने अपना अनुभव बताया कि आपको इन चौपाइयों का पाठ करने से बहुत लाभ मिला, आपके जीवन में बहुत सारे परिवर्तन आए, तो क्या आपने इस परिवर्तन को और लोगों तक भी पहुंचाने की कोशिश की, मतलब इसका लाभ और लोगों तक भी पहुंचाने की कोशिश की, और क्या और भी आ, लोगों ने बताया कि इसका लाभ उन्हें मिल पाया?
जी हाँ, जब भी अ, किस मेरी किसी एक फ्रेंड को एक बार अ, प्रॉब्लम थी, तो उसको मैंने ये अ, चौपाई बताई थी। जैसा आपने अभी बताया कि विवाह में बाधा आने पर या परेशानी आने पर हम इस दोहे का पाठ करते हैं। ऐसे ही एक प्रसंग है, जब सीता जी बाग में भगवान राम को देख लेती हैं और उनके मन में ये इच्छा होती है कि मेरे को पति स्वरूप में यही मिले। तो जब वो गौरी माता की पूजा करने जाती हैं, तो गौरी माता उनको उनसे वो माँगती हैं कि मेरे को पति रूप में आप जिनको मैंने जिनके मैंने दर्शन किए हैं अभी, उन्हीं को आप मुझे प्रदान कीजिए। तो गौरी माता एक आशीर्वाद के रूप में उनको एक चौपाई है, सुनु सिय सत्य असीस हमारी, पूजहि मन कामना तुम्हारी। तो मन चाहा वर पाने के लिए आप इस चौपाई का पाठ करने पर आपको मन चाहा वर मिलता है, ऐसा मैंने सुना था। तो मेरी एक फ्रेंड को मैंने ये चौपाई बताई थी, तो जैसा वो चाहती थी ऑब्वियसली उसको वैसा जीवन साथी मिला, तो उसने इस चौपाई का पाठ किया था। तो इसलिए मनचाहा वर पाने के लिए जो लड़कियाँ करना चाहती हैं, उनके लिए सुनु सिय सत्य असीस हमारी, पूजहि मन कामना तुम्हारी। इस प चौपाई का पाठ भी किया जा सकता है।
बात इन्होंने बताई।
जी।
पंडित जी और किसी चौपाई दोहे पे ध्यान देना दें, लेकिन बहुत सारे लोग इस पर ध्यान ज़रूर देंगे।
बिल्कुल बिल्कुल, ramcharitmanas है। जी।
बिल्कुल। पंडित जी, सारी बातों के बाद जो सबसे प्रमुख बात यह है कि अगर भगवान राम को आपको खुश करना है, उनकी कृपा पाने के लिए आपको हनुमान जी का प्रसन्न होना ज़रूरी है।
जी। जी।
तो ऐसी कौन सी चौपाई ramcharitmanas में से आप बताएंगे जो कि हनुमान जी को प्रसन्न करती हो?
तो हनुमान जी को प्रसन्न कैसे करें, क्योंकि हनुमान चालीसा में भी कहा गया है कि राम दुआरे तुम रखवारे, होत ना आज्ञा बिन पैसारे, सब सुख लाए तुम्हारी शरणा। यानी बिना हनुमान जी की उपासना के, हनुमान जी की पूजा के, उनका ध्यान बंधन बिना किए हम राम जी तक पहुंचे कैसे? तो इस सबसे पहले आवश्यकता यही है कि हम हनुमान जी को प्रसन्न करें। तो यहाँ पर जो चौपाई है, सुमिरी पवन सुत पावन नामू, अपने बस करी राखे रामू। सुमिरी पवन सुत पावन नामू, अपने बस करी राखे रामू। इस चौपाई का अर्थ यही है कि सुमिरी पवन सुत पावन नामू, वो पावन नाम कौन सा है? इसका अर्थ और बताते हैं आपको हम। ramcharitmanas के जब हम आरती गाते हैं तो आरती में गाते हैं कि गावत वेद पुराण अष्ट दस, छो शास्त्र सब ग्रंथन को रस, मुनि जन धन संतन को सरबस, सारे अंश सम्मत सब ही की, आरती श्री रामायण जी की। यानी राम, राम ये ऐसा नाम है जिनके माध्यम से भगवान शिव ने अपने हृदय में धारण किया, शंकर जी को, शंकर जी ने काशी को मुक्ति का धाम बना दिया। भगवान के नाम को, राम के पवित्र नाम को हनुमान जी ने अपने हृदय में धारण किया तो अपने बस में राम को ही नहीं, राम की शक्तियों को भी अपने बस में कर लिया। आज हनुमान जी का नाम है अतुलित बलधामम हेम शैलाभदेहम, यानी हनुमान जी बन गए अतुलित बलों के धाम। काम क्या किया? राम के नाम को अपने बस में सुमिरन से किया, भक्ति से किया, संगीत से किया, गा करके किया, बजा करके किया और जप से किया। जी,
इसीलिए वो गाना भी बनाए, दुनिया चले ना श्री राम के बिना, राम जी चले ना हनुमान के बिना।
हनुमान जी की।
पंडित जी, ramcharitmanas एक समंदर है, इसे संक्षेप में तो देखा पढ़ा ही नहीं जा सकता है। हालांकि आपके माध्यम से, सुरभि जी के माध्यम से जो हम लोगों ने कुछ गोते खाए हैं इसमें, हमारे लिए वही बहुत बड़ी उपलब्धि है और हम इसके बारे में आगे भी चर्चा करते रहेंगे। फिलहाल वक्त की कमी है तो यहाँ पर हमें रुकना होगा। आगे भी हम चाहेंगे कि आप और हमें इसका और ज्ञान दें और ऐसी चौपाइयों से हमें अवगत कराएं। हमारी नई जनरेशन तो खास तौर पर उन्हें ज़रूरत है कि इसके बारे में उन्हें जानकारी मिले और वो भी भले ही रामायण पढ़ना पूरा मुश्किल है, लेकिन कुछ चीज़ें की जानकारी उन्हें भी होनी चाहिए और वो आप लोगों के माध्यम से ही संभव है। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का इस पूरी चर्चा में जुड़ने के लिए। धन्यवाद।
shreshth bharat पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और देखते रहें shreshth bharat.